नमस्कार, गुड मॉर्निंग मेरी सारी बहनों को बहुत बहुत प्यार। और कल का जो दिन था बहुत खास था, बहुत विशेष था। 8 मार्च महिला दिवस, जैसा कि आप जानते हैं Women's Day स्पेशल दिल्ली में मनाया गया। और वाकई में जब हमने कल का माहौल देखा ना तो रियल में हमारे रोंगटे खड़े हो गए, क्योंकि जब मैं इस इंडस्ट्री में आई थी ना तब स्टेज के ऊपर एज अ रॉयल्टी अचीवर जब मुझे खड़े होने का मौका मिलता था तो सिर्फ मर्दों के बीच में अकेली मैं एक लड़की खड़ी हुआ करती थी और मुझे गर्व महसूस होता था कि मुझे डायरेक्ट सेलिंग इंडस्ट्री ने मर्दों के बीच में लाकर खड़ा कर दिया, उनके बराबर लाकर खड़ा कर दिया। आज मैं भी अपने पैरों पे खड़ी हूं, पर मन में कहीं ना कहीं एक बात खटकती थी कि पूजा तू अकेली क्यों खड़ी है, तुझे यहाँ अकेले खड़े होने का कोई अधिकार नहीं है। अगर डायरेक्ट सेलिंग इंडस्ट्री हर औरत को उसके पैरों पे खड़ा कर सकती है, उसे नाम और पहचान दे सकती है, मान और सम्मान दे सकती है, तो तुझे अकेला खड़ा नहीं होना है, तुझे सैकड़ों महिलाओं को यहाँ पे खड़ा करना है। और मेरे चैनल के माध्यम से लाखों महिलाएं डायरेक्ट सेलिंग के बारे में सीख रही है, जान रही है, इसका रीजन विजन जान रही है, क्या चैलेंजेस आता है, कैसे काम करना है और किस प्रकार से हम इस इंडस्ट्री में आगे बढ़ सकते हैं, ये मेरे चैनल के माध्यम से महिलाओं को पता लग रहा है। मुझे बड़ी खुशी महसूस हो रही है। और जब कल मैं दिल्ली में उतरी तो मुझे टैक्सी वाले पूछ रहे थे कि मैडम क्या आप लोग दिल्ली में धरने लगाने आए हो, जगह जगह महिलाएं नजर आ रही है, क्या आप दिल्ली बंद करवाने आए हो? तब मैंने उस भाई को बोला कि मेरे भाई, हम महिलाएं दिल्ली बंद नहीं कराने आए, बल्कि पूरे हिंदुस्तान को चालू कराने आए हैं। और जो सरकारों के पीछे कभी हम पड़ा करते थे कि डायरेक्ट सेलिंग एक इंडस्ट्री है, एक इंडस्ट्री है, लोगों को रोजगार मिलेगा, लोगों का सपना सच होगा, हमारी बहनें अपने पैरों पे खड़ी होंगी, तब ये बिलीव नहीं करते थे, तब हमारा कोई साथ नहीं देता था, तब हम पर कोई विश्वास नहीं करता था। पर कल वही सरकारें डायरेक्ट सेलिंग इंडस्ट्री की महिलाओं को उन्होंने सम्मान दिया और मुझे भी बड़ा गर्व महसूस हो रहा है। टॉप 5 कंपनीज में मुझे India level direct selling digital transformation award मिला और ये अवार्ड मेरा नहीं है, ये अवार्ड आप सबका है, आप सबकी कमिटमेंट है, आप सबका योगदान है। ये अवार्ड मेरी सभी बहनों को समर्पित है। ये रहा वो अवार्ड और ये सारा अवार्ड, ये सारा क्रेडिट, ये सारा मान सम्मान मेरी हिंदुस्तान की ये बहनों को समर्पित है। ये अकेले मेरी जीत नहीं है, ये हम सबकी जीत है, ये मेरी तरफ से आप सबके लिए है। और मैं यही आपसे गुजारिश करूंगी कि हमें अकेले नहीं चलना, अकेले नहीं बढ़ना, अकेले पैरों पे नहीं खड़ा होना, पूरे देश भर की महिलाओं को उनके पैरों पे खड़ा करना है। और आज हम सब महिलाएं ये कसम खाती हैं, चाहे हम किसी भी कंपनी से हो, पर हमें इस इंडस्ट्री में बहनों को आगे बढ़ाना है। और उस प्रोग्राम में श्रीमती स्मृति ईरानी जी ने भी ये कह दिया कि मोदी जी ने आज का जो कार्यक्रम किया है ये लखपति दीदी के लिए किया है, क्योंकि जितनी डायरेक्ट सेलिंग वुमेन की इंडस्ट्री से जितनी भी डायरेक्ट सेलिंग की महिलाएं वहां मौजूद थी वो सारी लखपति दीदी थी, लखपति से कोई भी कम नहीं थी। और उन्होंने हमसे ये वादा किया, हमसे कसम ली, हमसे कमिटमेंट लिया कि जब हम अगले पांच साल के बाद इस प्रकार का प्रोग्राम करेंगे तो आपको लखपति दीदी बन के नहीं आना, आप सबको करोड़पति दीदी बनकर आना है।
ये वो फोर्स है, वो ताकत है जिस पर आज तक किसी की नजर नहीं पड़ी। इस ताकत की आवाज को पहुंचाना है देश के हर कोने में, मोदी जी तक पहुंचाना है।
तो आप अगर महिलाएं करोड़पति दीदी बनने के लिए तैयार हैं तो डायरेक्ट सेलिंग का दामन को पकड़ लीजिए, उसका हाथ पकड़ लीजिए, उसका साथ पकड़ लीजिए, अपलाइनों का हाथ पकड़ लीजिए, उनकी सपोर्ट लीजिए, एजुकेशन लीजिए, स्किल पावर को आगे बढ़ाइए और आप भी आगे बढ़ जाइए। मैं आपके साथ हूं, इस चैनल के साथ लगातार बने रहिए। बहुत सारी आपको इन्फॉर्मेशन मिलेगी, बहुत सारी एजुकेशन मिलेगी, आपके बिजनेस को ग्रोथ करने के लिए आपको सभी बातों को यहाँ पे मिलता रहेगा। तो इसी के साथ वीडियो पसंद आई है तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और इस वीडियो को पूरे हिंदुस्तान तक पहुंचा दीजिएगा। Thank you very much, नमस्कार।